सर तो हम बनाएंगे ना, दूसरा की कहाँ औकात है कि आके कोई गोपालगंज ले भागलपुर से आज आके बना देगा कहीं। बक्सर के धरती पर मोह माया हमसे, तो ददन यादव के वोट है तो ददन यादव को टिकट देना चाहिए, तो वो ले आके सामंती तानाशाह गुंडा को टिकट दे दिया। ब्राह्मण राजपूत भूमिहार लालू जी के वोट नहीं दे सकते, जगता की एक भी राजपूत वोट नहीं देता है। इतना तानाशाही घमंडी आदमी है कि उसको कोई लाइके नहीं करती। हमारा यादव का वोट काटने के लिए ये लोग खड़ा होते हैं जगता परिवार। यहाँ पर जगता भाजपा को जिताने के लिए ही भेजे, लेकिन हमारा यादव लोग सजग होगा। जिसका बाप यादव परिवार में विकास नहीं किया तो ये क्या विकास करेगा। हमारा से लड़ाई, अभी हमारा लड़ाई चल रहा है 2004 से। ब्राह्मण LaluYadav से लोग वोट नहीं दे रहे, नफरत करते हैं। बक्सर के पहला पर्यटन स्थल का रूप देना है। अब विश्वामित्र का इतिहास बनाना है। विश्वामित्र नहीं रहते तो राम के इतिहास नहीं। जगता सिंह के बेटा राबड़ी को गोबर पत्नी भी कहा था। एक लाख बत्तीस हजार से हारे जगता सिंह। बेटा के भेजने की क्या उचित था, लेकिन बेटा ही भाजपाई है, ये आरएसएस का है। LaluYadav के झंडा भी जलाया था।
Buxar LokSabha क्षेत्र में इस वक्त हम मौजूद हैं और प्रत्याशी अपना अपना कमर कस चुके हैं। जहां एक तरफ एनडीए के तरफ से Mithlesh Tiwari भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं, तो वहीं इंडिया गठबंधन के तरफ से Sudhakar Singh जो कि जगदानंद सिंह के बेटे हैं, वो भी चुनावी मैदान में राजद के तरफ से आए हुए हैं और इस बार निर्दलीय सब पर भारी पड़ रहे हैं। एक निर्दलीय उम्मीदवार DadanPahalwan से हम लोग सुबह से मिलना चाहते हैं, बड़ी मुश्किल से आप पकड़ाए हैं, पूरा क्षेत्र में घूम रहे हैं, अब तो लगभग 30-40 किलोमीटर घूमते घूमते अभी आप पकड़ाए हैं।
नहीं, हम देखिए, हम छः बजे सुबह निकलते हैं, आज थोड़ा लेट हो गया।
क्या माहौल है? हाँ, अच्छा,
और छः बजे से लेकर हम करीब चार बजे सुबह तक घूमते हैं।
हाँ,
तो हमारा लोग है, संपर्क है, सब लोग के घर घर के आदमी से हमारा संबंध है।
हम्म, हम्म,
कोई ऐसा लोकसभा क्षेत्र में घर नहीं है, गांव नहीं है जिस गांव में हमारा करीब करीब अस्सी परसेंट लोग न हो।
हम्म,
तो हर गांव को घूमना पड़ता है, संपर्क करना पड़ता है। ऐसे सारे लोग पूरे मतलब जितना क्षेत्र में गांव है पचहत्तर परसेंट लोग हमारे फेवर में हैं।
हम्म। तो घूम रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, लोग क्या कह रहे हैं इस बार?
लोग वोट देने के लिए कह रहे हैं, वोट तो देगा ही, हमारा ना वोट है।
हाँ,
हमारा सोलह लाख वोट है, गरीब शोषित दलित, हमारा यादव परिवार के लेके।
हम्म,
आ, जो जो उम्मीदवार है, उम्मीदवार के बारे में यहाँ के लोग सब लोग जानते हैं। ये उम्मीदवार लोग आते हैं, चाहे भाजपा की हो चाहे आरजेडी के हो, उनको पांच आदमी ले आना पड़ता है कि वो जा जा के आगे बतावे कि यही फलाना उम्मीदवार हैं या फलाना उम्मीदवार हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
उन लोगों को कोई जान है ना पहचान है ना पांच गांव के अंदर जानकारी है। तो वो समस्या है। यहाँ पर पचपन साल तक लोग बाहरी लोग एमपी बनते गए।
हाँ, अच्छा,
अब पचपन साल ले हमारे लोग झेला है, बाहरी सांसदों की गुलामी में रहा है। तो अब की बार सारे जाति बिरादरी के लोग बना लिया है मन कि अब की बार गुलामी से बचाना है, बाहरी लोग के गुलामी से, बाहरी सांसदों के गुलामी से, कि आज के बाद कोई बाहर के लोग आके हिम्मत नहीं जुटा पाए लड़ने के लिए। और यहीं बक्सर और लोकसभा क्षेत्र के धरती पर जन्म लेने वाला ही एमपी एमएलए बने, यह सारे लोग ठान लिया है।
मतलब DadanPahalwan का रोड मैप क्या है अपने घर को बचाने के लिए?
नहीं, घर बचाने के लिए तो हमारे पास वोट है, आपको तो बता दिए कि यहाँ पर ब्राह्मण राजपूत भूमिहार चार जात मिल के यहाँ पर चार लाख के करीब करीब वोट है।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो चार लाख वोट में समझिए कि हमारा भी वहाँ पर ब्राह्मण राजपूत भूमिहार में अच्छा जहाँ संबंध है तो उसमें भी दस परसेंट पंद्रह परसेंट हमको वोट मिलेगा।
हम्म।
हम नहीं ज़्यादा कह सकते हैं, लेकिन पंद्रह परसेंट बीस परसेंट में दागी नहीं है, दागी नहीं है।
दाग नहीं लगेगा।
तो वो बीस में चार लाख में अब समझ लीजिए कि बीस परसेंट यदि वोट मिलता है तो कितना वोट हो जाएगा।
हम्म। अच्छा, Mithlesh Tiwari भी मैदान में है,
Mithlesh Tiwari जी देखिए बाहर से आए हैं, समझे ना, और वहाँ पर ब्राह्मण लोग भी यह मन बना लिए कि देखिए यह चेला है था अश्विनी चौबे के, और उन्हीं से सीखा, वहीं दिल्ली में सब उनके साथ रह के काम देखा सीखा और उनको धोखा दे के अपने टिकट ले लिया, इसलिए यहाँ पर ब्राह्मण लोग भी उनसे कुछ नाराज हैं।
हाँ। हम्म। नाराज है। Sudhakar Singh उनके पिता तो यहाँ से सांसद रहे हैं, उनको कैसे देख रहे हैं?
देखिए Sudhakar Singh के पिता जब यहाँ पर एमपी बने दो हज़ार से, मात्र दो हज़ार से चुनाव जीते वो, आ, हमसे दस हज़ार बेसी थे उस समय, हमसे दस हज़ार।
हम्म। हम्म। लड़ाई उनसे भी हुई है।
हमारा से लड़ाई अभी हमारा लड़ाई चल रहा है दो हज़ार चार से।
हम्म।
दो हज़ार चार में हम चुनाव में आए, शिवानंद Tiwari को लालू जी टिकट दे दिए, Tiwari को टिकट दिए तो उस समय भाजपा के लालमुनि चौबे थे, तो लालमुनि चौबे के वोट आया दो लाख पाँच हज़ार, और हमारा वोट आया एक लाख इक्यावन हज़ार, अच्छा शिवानंद Tiwari की एक लाख तैंतीस हज़ार।
हाँ। हम्म।
एक लाख तैंतीस हज़ार में ब्राह्मण के वोट एक भी नहीं था, इसलिए कि ब्राह्मण LaluYadav से लोग वोट नहीं देते, नफरत करते हैं, ये सच्चाई है, जान लीजिए।
हम्म।
अब पूरे Bihar के ब्राह्मण राजपूत भूमिहार लालू जी के वोट नहीं दे सकता, तो सारा ब्राह्मण के वोट ये आपका शिवानंद Tiwari ले लिए हमारा यादव और मुसलमान का,
वोट नहीं दे। हम्म।
उनको एक लाख तैंतीस हज़ार मिला, हमको एक लाख इक्यावन हज़ार, दोनों वोट यदि जोड़ देते तो हम अठहत्तर हज़ार वोट से चुनाव दो हज़ार चार में जीत जाते।
निकल गए। हम्म।
फिर चुनाव हुआ, लालू जी बोले कि ददन आपको टिकट दे देंगे आपकी दो हज़ार नौ वाली में, तब तक ही जगता सिंह लड़के ले लिया।
हम्म।
अब जगता सिंह लड़के ले लिया तो जगता के वोट आया एक लाख बत्तीस हज़ार और भाजपा के वोट आया एक लाख तीस हज़ार और हमारा वोट आया एक लाख बाईस हज़ार।
हम्म।
यदि जगता की एक भी राजपूत वोट नहीं देता है, इतना तनाशाही घमंडी आदमी है कि उसको कोई लाइके नहीं करता है, इसलिए उसको वोट नहीं दिया। हमारा वोट ले लिया यादव और मुसलमान का एक लाख तीस हज़ार और एक लाख तीस हज़ार और एक लाख बत्तीस हज़ार और एक लाख इक्यावन हज़ार जोड़ देते तो उस समय भी लालू जी हमको टिकट देते थे एक लाख पच्चीस हज़ार से जीत जाते, मगर वो भी वो दो हज़ार से जीत गया जगता सिंह।
हम्म। हम्म। नहीं है।
दो हज़ार चार में ही चुनाव जीता, दो हज़ार नौ में, और दो हज़ार नौ से लेकर
हम्म।
आज 24 तक उसका पूरे Buxar LokSabha क्षेत्र का व्यक्ति चेहरा नहीं देखा होगा।
इतने लंबे समय।
चुनाव जीतने के पाँच साल, अब पाँच साल से आज तक कोई चेहरा नहीं देखा होगा। और पाँच साल में पच्चीस करोड़ रुपया मिला जगता के, वो पैसा कहाँ गया और किस मद में खर्चा किया अभी तक वो भी पता नहीं चल रहा है। इसलिए कि जादव मुस्लिम का वोट लिया, जादव मुस्लिम के गांव में जाते हैं, पूछते हैं, कहीं पर भी एको लाख रुपया लगाकर विकास नहीं किया।
अश्विनी चौबे था।
अश्वानी चौबे, देखिए अश्वानी चौबे तो वो कुछ विकास नहीं किए ना, वो गांव में घूमते थे। उसके अश्वानी चौबे के बात कह रहे हैं तो 2014 में लड़ाई हुआ, फिर 2014 में अश्वानी चौबे को वोट मिला तीन लाख उन्नीस हज़ार और जगता के वोट मिला एक लाख छियालीस हज़ार, हम छियासी हज़ार, एक लाख छियासी हज़ार, हमको वोट मिला एक लाख चौरासी हज़ार सात सौ। तो एक लाख चौरासी हज़ार सात सौ और एक लाख चौरासी हज़ार जोड़ देते तो बावन हज़ार वोट से हम ही चुनाव जीतते। मगर ये हमारा यादव का वोट काटने के लिए ये लोग खड़ा होते हैं जगता परिवार, और ये भाजपा की जिताने की इनकी मंशा रहता है। इस कारण से हमको हराने के लिए, अब बताइए विधायक जीता एक सौ पैंसठ वोट से, एमएलसी भी उनका बेटा हारा, ई एमपी दो दो बार हारे जगता सिंह, एक लाख बत्तीस हजार से हारे जगता सिंह। बेटा के भेजने की क्या उचित था, लेकिन बेटा ये भाजपाई है, ये आरएसएस का है। LaluYadav के झंडा भी जलाया था रामगढ़ में जाके, आप पूछिएगा कोई बता देगा।
तो इस बार यादव और मुसलमान किसके साथ?
और आपका बताते हैं कि अभी आपका जगता सिंह के बेटा राबड़ी को गोबर पथनी भी कहा था। एक डीएम यादव आया उसको मुंह पर थूकने के लिए और जूता मारने के लिए भी कहा। तो ये इतना घमंडी तानाशाह व्यक्ति को यहाँ पर जगता भाजपा को जिताने के लिए ही भेजे, लेकिन हमारा यादव लोग सजग हो गए। अब यादव जान गया कि जिसका बाप चुनाव जीतने से लेकर आज तक चेहरा नहीं दिखाया और जिसका बाप यादव परिवार में विकास नहीं किया, तो ये क्या विकास करेगा। यही विधानसभा है दिनारा। दिनारा विधानसभा में हमारा एक बहादुर विधवा की, बहादुर की पत्नी विधवा यहाँ पर विधायक बनती थी, उसका ही टिकट कटवा के आ उसको घर बैठा बना दिया। तो ये स्थिति है, इसलिए इसको जनता लाइक नहीं कर रहा। यादव हमारे साथ है, ओवैसी जी का समर्थन हमारे साथ, ओवैसी जी का समर्थन है, ओवैसी के साथ शहाबुद्दीन के पत्नी के समर्थन है।
मुसलमान भी आपके साथ। हाँ हाँ।
तो सारी समर्थन आपका राजभर, दुसाध, चमार, ये आपका नोनिया, बिंद, मलाह, सारी जात सोलह लाख वोटर के इच्छा में है कि हम लोग फॉरवर्ड को वोट नहीं देंगे। जो फॉरवर्ड हमको वार्ड मेंबर में चुनाव नहीं देता, मुखिया में वोट नहीं देता है, उसको हम कैसे एमपी बना देंगे? तो अभी लोग होश में हो गया है।
अच्छा, आगरा बनाम पिछड़ी की लड़ाई चल रही है।
अगर वो तो है ही, लोग के मन में है, इसलिए कि जगता सिंह ठग के चला गया।
हाँ। हम्म।
आपको तो बता दिए कि जब दो हज़ार चार चौदह दो हज़ार नौ में चुनाव जीता, अब पाँच साल एमपी रहा, और 2009 से लेकर 24 तक जगता सिंह के कोई चेहरा नहीं देखा।
हम्म। हम्म। चौबे जी भी ठग के चले गए।
चौबे जी तो माल बटोर के चल गए बाबा, इसलिए कि बाबा तो जानी कि वजह एगो बिजली प्लांट बनता, ओकरा के उजार दिए।
हाँ। हाँ। वो तो कहते हैं कि हम इतना विकास कर दिए कि जाइए बक्सर में देखिए विकास।
चर चर करोड़ कौनो चीज विकास देख लिए, कहीं देखे, कहीं देखे आप विकास, कहीं विकास बता दीजिए, कहीं वो किए हो, कहीं उनका बोर्ड लगा हो दिखा दीजिए एक भी,
हाँ। हम्म। हम्म। कहीं बोर्ड ही नहीं दिखता।
कहीं नहीं दिखाई देगा आपको।
हाँ।
अश्विनी चौबे तो मैं जग में पैसा लगा दिया, जितना पैसा था इसके पास, पचास करोड़ रुपया मिला ना,
हम्म। हम्म। जग करवा हाँ, तो जग करवा दिए सब।
दस साल में पचास करोड़ ज करवा लिए कि ज के नाम पर बाबा लूट के चल गए भागलपुर, बोरा में रुपया कस के, बोरे में बोरा में।
हम्म। तो अगर DadanPahalwan सांसद बनते हैं तो बक्सर का विकास कैसे होगा?
बक्सर के पहला पर्यटन स्थल का रूप देना है, अब विश्वामित्र का इतिहास बनाना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
विश्वामित्र नहीं रहते तो राम के इतिहास नहीं लिखा था, इसलिए कि यहाँ पर यज्ञ होता था और राक्षस लोग यज्ञ में हड्डी डाल देते थे, इससे यज्ञ खंडित हो जाता था।
हम्म।
तो विश्वामित्र हमारे परिवार के एक ऋषि थे, बक्सर में जन्म लिए थे, वही गए जनकपुर, वहाँ अयोध्या, इसलिए कि राक्षस को मारने के लिए वो वही गए राम को बुलाने के लिए।
राम को बुलाना।
राम के पिताजी भी नहीं जानते थे कि राम की शक्ति कितना है।
हम्म।
यह तो यज्ञ हुआ, यज्ञ के प्रसाद से इन लोग का जन्म हुआ। और जन्म होते ही वशिष्ठ आश्रम में चल गए ज्ञान लेने के लिए। ज्ञान ले और धनुष बाण से परिपूर्ण हो गए, तब तक ये विश्वामित्र पहुंच गए।
हम्म।
कहे कि हमें ए, जाके बोलो राज दरबार में कि बक्सर से विश्वामित्र ऋषि आए हैं। खबर गया कि विश्वामित्र ऋषि एक आए हैं, आपसे मिलना चाहते हैं। तुरंत राजा दशरथ वशिष्ठ जी ले पूछे। वशिष्ठ जी कहे कि जल्दी खाली पैर दौड़ के जाओ, बड़ा महान संत आपके दरबार में आ गए, अपना आसन पर बैठाओ।
हम्म।
वही ले गए, आसन पर बैठाए। बैठाने के बाद पैर धोए, पैर धोने के बाद पानी जलपान हुआ। और जलपान होने के बाद पूछे राजा दशरथ कि बाबा कैसे चले हैं? तो बोले कि राज दरबार में बेटा कुछ मांगने के लिए लोग आता है, तो हम तुम्हारे पास कुछ मांगने के लिए आए हैं। तो राजा दशरथ कहे कि मांग लीजिए, जो मांगिएगा वो पूरा करेंगे।
तो कल वचन देते हो? कल हाँ वचन देते हैं। तो वही वचन ले लिए तो कहे कि हमें राम चाहिए। तो कहले कि यार अभी तो जड़ी बूटी से यज्ञ में प्रसाद से राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न का जन्म हुआ, उसके बाद गए गए वशिष्ठ आश्रम, वहाँ से आए तो आप आ गए, ये हम काम नहीं करें। अभी तो हमारी बहू लोग भी उनका प्यार दुलार नहीं किया, हम भी नहीं किए, अब ही कैसे राम को दे देंगे। कहा कि आप वचन दिए हो। कहा कि नहीं नहीं हम राम को नहीं देंगे। क्रोधित हो के जब निकलते हैं घर से, वशिष्ठ समझाए कि घर से संत क्रोधित होकर चल जाएगा, राज दरबार बर्बाद हो जाएगा, इसलिए जाके पैर पकड़ के किसी हालत में मनाओ। तब फिर ले आए, गोड़ हाथ पर गिर के मनाने से पहले वह आपका विश्वामित्र ऋषि वशिष्ठ को बोले कि अरे वशिष्ठ इसको समझाओ, ये समझ रहा है कि राम हमारा बेटा है, समझाओ इनको। तो वह समझौलन कि जो कह रहे हैं वही आप करो।
अच्छा, तो अयोध्या तो में मंदिर बन गया, लेकिन ऐसा नहीं लगता है कि बक्सर के साथ अनदेखी हुआ, दुर्व्यवहार हुआ?
बक्सर तो हम बनाएंगे ना, दूसरा की कहाँ औकात है कि आके कोई गोपालगंज ले भागलपुर से आज आके बना देगा कहीं। बक्सर के धरती पर मोह माया हमसे है, बक्सर के धरती को हम जानते हैं, बक्सर के लोगों की भावना हम जानते हैं।
हाँ, बक्सर को आप सींचेंगे।
सींचेंगे नहीं, पर्यटन स्थल करेंगे, वही नहीं।
हम्म
बक्सर के साथ राजा भोज का एक किला है भोजपुर में, जो अभी वो ढहा पड़ा हुआ है, तो वो भोजपुर के राजा भोज का किला भी हम ऊपर करेंगे।
हम्म हम्म हम्म
तो ये स्थिति है, इसलिए कोई कैंडिडेट में कोई दम नहीं है और सारा वोट हमारा है, सारा वोट देख लीजिए, सोलह लाख तो।
हम्म सारा वोट आपका है। अच्छा, इस इस बार किसी से बात हुई थी कि नहीं, किसी पार्टी से? क्योंकि आप LaluYadav के भी करीब रहे, आप नीतीश कुमार के भी करीब रहे, किसी से बात हुई थी कि नहीं?
देखिए लालू जी ने हमको बात हुआ, फिर अपना तेजस्वी से भी बात हुआ, फिर हमारा राबड़ी देवी और मीसा यादव से भी बात हुआ।
हम्म हम्म हम्म
तो बात हुआ तो हमारे बारे में वो लोग जान ही रहे हैं कि कितना ददन यादव के वोट है।
हम्म बताने की जरूरत। हाँ,
तो ददन यादव के वोट है तो ददन यादव को टिकट देना चाहिए।
हम्म
तो वो ले आके सामंती तानाशाह गुंडा को टिकट दे दिया, जिसको ज्ञान नहीं है।
हम्म
कल भी कांग्रेस को गाली दिया ही कि कांग्रेस ले हमारी नफरत है, दुश्मन है हमारा कांग्रेस, हम लाचार हैं, ये बोला।
हम्म हम्म
अभी वही एजेंडा लेके घूम रहा है, कितना ही मान लीजिए बेहयापन है।
और वही कांग्रेस के साथ हाँ,
झंडा उतार देना चाहिए जब कांग्रेस ले नफरत है और इसकी औकात है तो LaluYadav के झंडा उतार के लड़ ले, पाँच सौ वोट पार कर जाएगा तो जो कही हो
हम्म हम्म मतलब LaluYadav की वजह से उनको वोट मिलता है।
कहीं नहीं मिलेगा LaluYadav के, अब नहीं मिलेगा।
अच्छा, इस बार इस बार आपके पोस्टर में दिखा कि पप्पू यादव की तस्वीर लगी हुई है,
हाँ तो पप्पू यादव, पप्पू यादव आएंगे, हिना साहब के समर्थन है, वैसी के समर्थन है।
सभी लोग आएंगे
हाँ अभी दो तीन आदमी के खोल नहीं रहे हैं, काल क्लियर हो जाएगा दो चार आदमी का, जिसके हाथ में एक एक लाख वोट है, एक एक लाख परसों परसों खुल जाएगा आपको।
और कौन कौन है? ऐसा पत्ता रखे हुए। हाँ हाँ, मतलब सारे ताश के पत्ते
एकदम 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 किसी के पास वोट नहीं है।
धीरे धीरे खुल रहा है।
अच्छा, ब्राह्मण राजपूत भूमिहार मिल के और आप साहनी मिल के, चाहे तीन गठबंधन था, नीतीश कुमार भाजपा और मुकेश सहनी, तीनों गठबंधन में Buxar LokSabha के अंदर जो छः विधानसभा आने वाला है, छहों विधानसभा में ये लोग के उम्मीदवार हुआ और छहों उम्मीदवार को दो लाख बासठ हजार वोट मिला, छहों उम्मीदवार के। तो छहों उम्मीदवार के दो लाख बासठ हजार वोट मिला है, तो इससे कहाँ भाजपा अब आगे जा सकता है दो लाख बासठ हजार से। तो दो लाख बासठ हजार में समझिए कि ददन यादव के भी करीब करीब अस्सी और लाख के बीच में रहेगा।
इस बार मार्जिन कितना है?
मार्जिन अब देखिए, हम तो मार्जिन के समय चार तारीख को
पूरा गुना गणित आप आप गुना गणित लगा रहे हैं 2004 से लेकर अभी तक, तो इस बार कितना है
चार चार के पता चल जाएगा, चार के चार के पता चल जाएगा।
पता चल जाएगा।
आई कितना को दो बताइए ना, उम्मीदवार है और उसको बताना पड़ेगा, पर बता रहे कि ये Sudhakar है, ये Sudhakar जी, ये है Sudhakar जी, हाँ नहीं पहचानता है, बताइए।
इतना भी लोग नहीं, इतना भी लोग नहीं पाए। DadanPahalwan इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे और इनकी, इनका मानना है कि इस बार तो जीत पक्की है।
बबुआ तनी पानी पियाओ दो गिलास।
बहरहाल बक्सर की लड़ाई त्रिकोणीय चौकोणीय हुई हुई है, दो निर्दलीय उम्मीदवार और दो पार्टी के उम्मीदवार, लेकिन इस बार देखने को ये भी मिल रहा है कि निर्दलीय जो है वो दलों पर भारी पड़ रहा है। जो भी निर्दलीय उम्मीदवार हैं, चाहे सिवान की बात करें, हिना शहाब की बात करें, पूर्णिया में आपको पप्पू यादव की बात करें, बक्सर में DadanPahalwan की बात करें, तो निर्दलीय इस बार दलों पर भारी पड़ रहा है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहें। जी
बीजेपी के वो जो पार्टी है, पार्टी के कोई पार्टी लड़ाई में नहीं,
कोई निर्दलीय सब पे भारी है, दलों पे भारी है, बिल्कुल।
सब।
तो इनका भी वही मानना है कि निर्दलीय दलों पर भारी है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहें The India Top.